ये कहानी एक ऐसी औरत पर आधारित है जिसका पती एक जंग में घायल हो जाता है और घायल होने के बाद ना तो वो खुद खड़ा हो पाता है ना ही उसका हतियार अब उसकी पतनी अपनी शारेरिक जरूरत को पूरा करने के लिए अपने ही नोकर के साथ हवस मिटाती है और आगे मुवी में क्या होता है जानने के लिए रेखी आज का ये एकस्प्लेनेशन मुवी का नाम है लेडीज चैटरलीज लवर और ये रिलीज हुई थी 1981 में मुवी की शुरुआत में गोडो की रेस दिखाई जाती है जिसे किलिफर्ड नाम का एक आदमी जीत जाता है फि इस वज़े से कलिफर्ड को अगली सुबह ही सेना में वापस जाना पड़ता है जर्मनी के खिलाफ जंग लड़ ही रहा होता है तब भी अचानक से कहीं एक ग्रेनाइड उसके पास आकर गिरता है और वो गायल हो जाता है अब कलिफर्ड चल फिर नहीं सकता था तो वो अगर तुम्हें कोई लड़का पसंद आता है तो तुम उससे प्यार कर सकती हो इसके अलावा अगर तुम्हार कोई बच्चा भी होगा तो मैं उससे अपना वारिस बना लूँगा लेकिन कौनी उससे साफ मना कर देती है फिर वहाँ पर उनका गेट के पर ओलिवर आ जाता है क्लिफर्ड ओलिवर को घर तक छोड़ने के लिए बोलता है ओलिवर के नजर कौनी पर पढ़ती है और एक जलक में ही उसका दिवाना हो जाता है जाते समय वो बार बार मुड मुड कर कौनी को देखता रहता है एक दिन अचानक से क्लिफर्ड की तबियत खराफ हो जाती है वो जल्दी से डॉक्टर को बुलाने के लिए कहता है तब ही वहाँ पर एक नर्स आती जिसका नाम मिस बोल्टन होता है और वो क्लिफर्ड का इलाज करने लग जाती है इसके बाद क्लिफर्ड कौनी को बोलता है कि तुम ओलिवर के पास जाकर देखो कि मुर्गी ने अंडे दिये या नहीं अब कोनी अपने पती की बात मानकर ओलिवर के पास जाती है जो कि जंगल के बीच एक केबिन में रहता है बहाँ पोचकर कोनी देखते है कि ओलिवर अपने पूरे कपड़े उतार कर नहा रहा होता है अब उसके तन बदन में आग लग जाती है और वो उलिवर को देख खर इमेजिन करने लग जाती है फिर खुद पर ज़्यादा हवस बढ़ने और कंट्रोल ना कर पाने की वज़र से उलिवर से बीना मिले ही घर पर आ जाती है और क्लिफर्ड के पूछने पर वो बताती है कि वो मिला ही नहीं अब रात को जब कौनी सोने जाती है तब उसको बार बार ओलिवर के ही खयाल आते है वो पूरी रात ओलिवर और उसके ओजार के बारे में सोस्ती रहती है और साथ आत उसको इमेजिन करते हुए अपने मोत के कुए में भी हाट डालती है अगले दिन क्लिफर्ड फिर से कौनी को अंडे देखने के लिए बेजता है और इस बार जब वो ओलिवर के पास जाती है तो ओलिवर उससे डंग से बात नहीं करता ओलिवर कौनी के हरकोतों से समझ गया था कि कौनी चरमसुकी प्राप्ति चाती है पर ओलिवर उसकी खुदाई नहीं करना चाता था क्योंकि इससे उसकी नोकरी चली जाती कौनी भी उसके बिहेवेर से गुसा हो जाती और वहां से चली जाती है अगले दिन कौनी और ओलिवर वापस मिलते है तब ओलिवर उसे एक चाबी देता है और बोलता है कि तुम अब कभी भी आकर अंडे देख सकती हो अब उसके बाद कौनी हमेशा ही ओलिवर के केबिन में पहुच जाती थी और अंडो के बहाने अंडो को देखती एक दिन दिरे गरम होने लगते हैं और फिर इंटिमेट होने लग जाते हैं लेकिन तोड़ी देर बाद कौनी को गिल्टी फील होता तो वो वहाँ से भाग जाती है और भाग कर वापस घर आ जाती है घर आते टाइम मिस बोल्टन भी उसको ओलिवर के पास से आते हुए देख लेती है इसके बाद कौनी बहुत दिनों तक ओलिवर से नहीं मिलती वो उसे प्यार तो करती थी लेकिन ये बात उसे गलत लगती थी उधर ओलिवर भी कौनी से मिलने के लिए तड़प रहा होता है वो एक दिन घर पर भी आ जाता है मिलने के लिए लेकिन वहाँ कौनी तो नहीं मि कौनी फिर Oliver के पास जाती है और उसे कहते है कि मुझे एक बच्चा चाहिए। Oliver फिर उसे Clifford के बारे में पूछता है तब कौनी बताती है कि इस बारे में Clifford से बात करी है और वो मेरे बच्चे को वारिस भी बना देगा। और वो समझ जाती है कि ये फिर से Oliver के साथ मुझे काला करवा के आ रही है। इन सब के बावजुद भी वो Oliver से मिलती रहती है और वो उसको आज रात रुखने का भी बोल देती है। वो से ये भी बोलती है कि मैं तुमारी पतनी बनने को तयार हूँ लेकिन Clifford को नहीं छोड़ सकती क्योंकि उसको मेरी जरूरत है। Oliver फिर उसके बोलता है कि अगर Clifford को हमारी बारी में पता चलेगा तो वो तुमें छोड़ देगा क्योंकि कोई भी पती नहीं चाहेगा कि उसका वारिस एक नोकर का बेटा हो। फिर कोनी घर आ जाती है। गर आके वो देखती है कि Clifford ग भी निंद खुल जाती है। वो भी कोनी को देखने के लिए उसके रूम में चला जाता है। लेकिन वहाँ वो देखता है कि कोनी अपने कमरे में नहीं होती। सुबह होते ही कोनी घर आ रही होती है। Clifford सामने ही बेटा होता है तो कोनी Clifford से कुछ बोले भी नहीं बोल लेता है। फिर कोनी को पता चलता है कि वो प्रेगनेंट हो गई है तो वापस Clifford के पास आ जाती है। पर वहाँ आने पर पता चलता है कि Clifford ने Oliver को काम से निकाल दिया। और फिर कोनी Clifford पर बहुत ज़्यादा गुसा करती है। और Oliver को ढूंडने के लिए निकल जाती है। म पास्ट में Oliver मान जाता है और दोनों एक साथ रहने लग जाते और कुछ इस तरह से ये मुवी यहीं खतम हो जाती है।